नमस्कार मेरे प्यारे बच्चो आज मैं आपके लिए लाई यूँ एक नई कहानी कहानी का शिर्षक है किसी को न कहना डोंट टेल एनिवन जरह सोचिए जो व्यक्ति किसी बात को गुप्त न रख पाए तो उसके जीवन में किन-किन परिशानियों का सामना करना पड़ता है आज हम ये इस कहानी से जानेंगे तो चलते हैं हमारे कहानी की तरफ इंड्र देवताओं के राजा है उनका एक हाती है बिलकुल सफेद नाम है एरावद एक दीन एरावद धर्ती की दुनिया देखने निकला राद का समय था वो एक गन्ने के खेत में उतरा लगा गन्ने खाने वाह क्या मीठरस है और एरावद धेर सारे गन्ने खा गया सुबह हुई किसान ने खेत देखा और लगा चिल्ला ने कौन मेरे गन्ने खा गया आज रात को पकड़ूंगा बच्चु को वह घर गया और मोटा रस्सा लेकर रात को खेत में आ गया सूरज धलते ही एरावद आसमान से उतरा बड़े मजे ले लेकर गन्ने खाने लगा किसान ने रस्से का फंदा बनाया घुमा कर एरावद की गर्दन में डाल दिया पंदे में फसा सफेद हाती देखा तो बहुत प्रसन न हुआ बोला तुम तो इंद्रदेव के हाती हो तुम मेरे गन्ने क्यों खाते हो क्या तुमारे यहां खाने को और कुछ नहीं मिलता एरावद बोला, मिलता है, मिलता है, पर इतनों मीठा गुन्ना नहीं मिलता सेब मिलते है, घड़े जितने बड़े और सुनारे अंगूर मिलते है, तर्बूज जितने बड़े, और भी ना बीच के किसान बोला, मुझे भी ले चलो अपने या एरवत ने कहा ठीक है कल तुम तयार रहना पर किसी को बताना मत किसान घर गया तो सोचा मा को बता दू बिना बताए गया तो मा चिंता करेगी मा ने सुना तो बोली मैं भी साथ चलेंगी किसान ने कहा ठीक है किसी को बताना मत मा ने अपनी पडोसिन को बताया पडोसिन ने अपने सहली को सहली ने अपने पती को बस बात फैलती गई और किसान की खेत में भीड लग गई एरावद आसमान से उतरा सब पेड़ पवधो के पीछे चुप गए किसान को देख एरावद बोला मेरी पूच पकड़ लो किसान बड़ा सा थैला लेकर पूच पकड़ने लगा मा ने किसान की ठांगे पकड़ ली और धीरे धीरे सब एक दूसरे की पकड़ कर तयार हो गए एरावद उड़ा तो लोग भी उड़ने लगे एरावद बोला किसान भाई थेला क्यों लाए हो किसान बोला थेले में घड़े जितने बड़े सेब और तरबूत जितने बड़े अंगूर भर कर लाऊंगा एरावत ने फिर पूछा कितने बड़े किसान ने पूछ छोड़ कर हाथों से दिखाना चाहा बस पिर क्या था धाम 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 अगले ही पल सब धर्ती पर लोट रहे थे एरावत ने कहा मैंने कहा था कि किसी को मत बताना लेकिन जब तुम से एक बात नहीं पच्ची तो तुम घड़े जितने बड़े सेब और तर्बुट जितने बड़े अंगूर क्या पचाओगे और एरावत अक्यला ही आस्मान में उड़ गया तो दोस्तो हमें इस कहानी से क्या सीख मिलती है अगर आपको कहिए कि कोई बात गुप्त रखमी है तो गुप्त रखो उसका विश्वास मत तोड़ो थैंक्स वा वाचिंग गाई